अब properties की बात करते हैं तो पहली प्रॉपर्टी है नेगेटिव स्लोप, क्योंकि हमने आईसी के बारे में अभी बहुत डिटेल में बात नहीं की, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ पर वो ज़्यादा क्लियर होगा। नेगेटिव स्लोप, अब स्लोप जो है वो नेगेटिव ही क्यों होगी? क्योंकि अब अगेन आप इस डेफिनेशन पे जाएं, हमने कहा कि वो कॉम्बिनेशंस जहां हमें समान संतुष्टि मिलती है। अब यदि हमें आ, हमने माना कि यहाँ पर गुड एक्स है और यहाँ पे वाई है, और यहाँ पे सब जगह मैंने ये मान लिया कि एक्स का मतलब समोसा और वाई का मतलब रसगुल्ला, ठीक है, एक मीठा एक नमकीन है। तो एक्स हमारा क्या है, समोसा है। तो यदि मैं आपको समोसे दिए जाऊं एक डेफिनेट नंबर ऑफ रसगुल्लाज के साथ, तो आपके सेटिस्फेक्शन का पे क्या इम्पेक्ट पड़ेगा? रसगुल्ला मैंने आपका घटाया नहीं, लेकिन समोसे मैं आपके बढ़ा रही हूँ या घटा रही हूँ, तो क्या आपका सेटिस्फेक्शन सेम रहेगा? तो मुझसे पूछें आप, नहीं रहेगा। आप भी बता सकते हैं लेकिन अभी नहीं बता सक पाएंगे। तो सेटिस्फेक्शन क्या रहेगा? ये आप उधर जा रहे हैं तो सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा और इधर आ रहे हैं तो सेटिस्फेक्शन घटेगा। इसी तरीके से सेम लॉजिक के साथ ये चलेगा। यदि मैं एक सब चार समोसों के साथ आपको रसगुल्लों की इनफाइनाइट क्वांटिटी दे दूं, कम हो रहे हैं ज़्यादा हो रहे हैं, तो नेचुरल है आपका सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा या घटेगा, समान नहीं रहेगा। लेकिन हमें क्या चाहिए? समान। तो यहाँ पर देखिए रसगुल्ला भी बढ़ रहा है, समोसा भी बढ़ रहा है, रसगुल्ला घटा घट रहा है, समोसा भी घट रहा है, तो दोनों सेम क्वांटिटी में जा रहे हैं। तो या यहाँ पे सेटिस्फेक्शन घट जाएगा और यहाँ बढ़ जाएगा, तो इसलिए समान नहीं रहेगा। हमें क्या चाहिए कि सिमिलर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन। तो सिमिलर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन कब रहेगा? जब हम एक चीज आपको देंगे तो उसके बदले यदि मैं एक्स बढ़ा रही हूँ तो मैं आपसे वाई ले भी रही हूँ, तो हो सकता है कि मेरा सेटिस्फेक्शन जो है वापस उसी लेवल पर रह जाए, ठीक है। तो इसलिए इसकी स्लोप कैसी होगी? नेगेटिव ही होगी। नंबर दो, कॉन्वेक्स टू ओरिजिन। इसकी दूसरी प्रॉपर्टी क्या है कि ये कॉन्वेक्स टू ओरिजिन होगा। कॉन्वेक्स टू ओरिजिन का मतलब क्या होता है? कॉन्वेक्स टू ओरिजिन का मतलब तीन स्लोप्स हो सकती हैं, ये हो सकती है, ये हो सकती है और ये हो सकती है, तीनों ही नेगेटिव हैं। लेकिन हमें चाहिए कॉन्वेक्सिटी। कॉन्वेक्सिटी क्यों, इसको हम जस्टिफाई करेंगे। देखिए यहाँ पर आप देखते हैं ये कॉन्केव शेप है। कॉन्केव शेप में क्या होगा, हर नेक्स्ट यूनिट के लिए यानी हर नया समोसा लेने के लिए आप पहले से ज़्यादा रसगुल्ले देने को तैयार हो। अब ये मार्जिनल यूटिलिटी के law, law of diminishing marginal utility तो हमने पढ़ा है, कि जैसे जैसे कोई चीज़ हमसे ज़्यादा ली जाती है, यानी एक और समोसा आपको मैं देती हूँ, एक और समोसा देती हूँ, तो क्या होगा कि आपकी समोसों के लिए मार्जिनल यूटिलिटी क्या होगी, कम होती जाएगी। तो हम उसके बदले में ज़्यादा ज़्यादा समोसे, अ, रसगुल्ले क्यों देंगे? तो इसलिए ये वाला गलत होगा। आप ड्रॉ करके देखना, आपको, अ, काफ़ी हद तक क्लैरिटी आ जाएगी। और जो ये वाली चीज़ है, यहाँ पर स्ट्रेट लाइन में क्या होता है, वन इज टू वन की रेशियो रहती है कि आपने एक रसगुल्ला छोड़ा, एक समोसा लिया, उसके लिए एक रसगुल्ला छोड़ा, तो दोनों सेम सेम लेवल पे रहेंगे। तो ये भी मार्जिनल यूटिलिटी के लॉ के अकॉर्डिंग हम इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, पर ये सही है। ये कैसे सही है, इसको हम इस एग्जाम्पल से समझाएंगे। ये कॉन्वेक्स टू ओरिजिन है और कॉन्वेक्स टू ओरिजिन का मतलब होता है कि ये जो स्लोप है ये ओरिजिन के नज़दीक आती जाती है। ये जो चीज़ है ना, ये वाली चीज़, ये वाला स्लोप है जो इसका, वो ओरिजिन के साइड झुकता हुआ होता है। अब इसको समझ लेते हैं कि हमारे पास एक्स और वाई यानी रसगुल्ले और समोसों के डिफरेंट कॉम्बिनेशंस हैं। ये हमारे पास समोसा है, पहले हमारे पास एक समोसे के साथ बारह रसगुल्ले थे, ठीक है, शुरुआत इनिशियल कॉम्बिनेशन हमारा ये था। अब क्या है, हमें चाहिए मीठा बहुत हो गया तो आपको क्या चाहिए, नमकीन चाहिए। तो नमकीन के लिए आप पहले समोसे के लिए आप रसगुल्ले आपके पास बहुत ज़्यादा हैं, है ना, तो रसगुल्ले आपके पास ज़्यादा हैं तो you are ready to sacrifice four rasgullas to get one samosa. एक समोसा लेने के लिए आप चार रसगुल्ले तक भी सेक्रीफाइस करने को तैयार हैं। अब एक और समोसा आपने लेना हो तो क्या आप चार ही रसगुल्ले दोगे? नहीं, अब आपके पास समोसे कंपैरेटिवली ज़्यादा हो गए हैं और रसगुल्ले चार ऑलरेडी घट चुके हैं, तो जो चीज़ घटती जाती है उसकी यूटिलिटी बढ़ती जाती है, है ना, और जो चीज़, आ, बढ़ती जाएगी उसकी यूटिलिटी कम होती जाएगी, तो इसलिए इसकी यूटिलिटी कम होगी, इसकी ज़्यादा होगी। तो अब, अब हम कंपैरेटिवली तीन समोसे छोड़ेंगे, ठीक है, सॉरी तीन समोसे, तीन समोसे नहीं, तीन रसगुल्ले छोड़ेंगे एक समोसे के लिए ही। और नेक्स्ट एक और यानी चौथा समोसा लेने के लिए आप पहले से कम यानी दो रसगुल्ले ही छोड़ने को तैयार हो। और लास्ट जो है ये लेने के लिए आप वन इज टू वन पे आ गए कि भाई ये ले एक रस, आ, समोसा, एक रसगुल्ला ले और एक समोसा दे, तो ये वाला सीन आ जाएगा। उसका कारण क्या है? उसका कारण है diminishing marginal, uh, diminishing marginal utility. और ये जो है निकल के जो आया उसको हम क्या कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये है मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन।
Rate of substitution. क्या होता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन? कि आप एक यूनिट एक्स्ट्रा लेने के लिए, एक और समोसा लेने के लिए रसगुल्ले की कितनी अमाउंट छोड़ने को तैयार हो। ठीक है, कि to get one more samosa how many rasgullas you are ready to sacrifice. तो ये हो गई आपकी सेकंड प्रॉपर्टी कि ये जो है कॉन्वेक्स टू ओरिजिन होगा। थर्ड प्रॉपर्टी है हमारी कि higher the IC higher will be the level of satisfaction. जैसे जैसे आईसी का लेवल ऊपर जाता जाएगा वैसे वैसे सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा, बिकॉज सिंपली आज यहाँ पर जितने समोसे और रसगुल्ले हैं उसके कंपैरिजन इस ऊपर वाले आईसी पे हमारे पास ज़्यादा रसगुल्ले ज़्यादा समोसे हैं, और उससे ऊपर और ज़्यादा रसगुल्ले और ज़्यादा समोसे, ज़्यादा रसगुल्ले ज़्यादा समोसे मतलब ज़्यादा सेटिस्फेक्शन, तो ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलता है। देन कम्स के ICs never cut each other. इसको ध्यान से समझें कि ये एक आईसी है, मान लीजिए इसका नाम रख देते हैं आईसी वन, ठीक है, ये हमारे पास दूसरा आईसी आईसी टू। तो आईसी वन पे ये दो पॉइंट्स हैं ए और बी, एक बार सी को भूल जाएं, ए और बी क्या है, वीकली ऑर्डर्ड है, मतलब यानी ए और बी पे हमें समान संतुष्टि मिल रही है क्योंकि ये एक आईसी है। अब एक दूसरा आईसी और ड्रॉ हुआ है जिस पर ए और सी दो पॉइंट है। अब यहाँ पर ए और सी फिर अगेन सेम बराबर सेटिस्फेक्शन दे रहे हैं। अब जब हम कह रहे हैं कि A is equal to B and B is equal to C, ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमें साफ देखने पे पता लग रहा है कि जो सी है उस पे हमारे पास रसगुल्ले ज़्यादा हैं और बी पर कंपैरेटिवली क्या है, कम है, तो ज़्यादा रसगुल्ले ज़्यादा सेटिस्फेक्शन। तो ऊपर वाला आईसी हम पहले भी कह के हटे हैं कि ऊपर वाला आईसी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन देता है, तो आईसी टू पे हमें ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, तो इसलिए ये पॉसिबल ही नहीं है कि बी और सी जो कि बराबर होने चाहिए थे अकॉर्डिंग टू ट्रांजिटिविटी, तो वो अब बराबर नहीं हो सकते। तो इस वजह से हम कहते हैं कि ICs never cut each other, ठीक है। Then comes need not to be parallel. ICs parallel हो भी सकते हैं लेकिन नहीं भी हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हों। यदि होंगे तो सिर्फ तब होंगे जब दोनों के बीच दो जो कर्व हैं इन दोनों की मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, जिसको कि हम ही हमने अभी किया था, मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन यदि बराबर है, यानी x की जगह y को छोड़ने की जो दर है वो बराबर है, तो ये पैरेलल होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। Then comes ICs never touch axis. Axis को टच करने का मतलब क्या है?
यहाँ पर x क्या हो गया, यहाँ पे x जीरो है, यहाँ पे y क्या हो गया, y जीरो है। तो हमने क्या कहा, हमने कहा कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स, दो गुड का ना, एक गुड तो का ही नहीं। तो इसलिए दोनों गुड्स होने के लिए ये ज़रूरी है कि ये एक्सिस को, एक्स और वाई एक्सिस को टच ना करे। Then comes ICs become complex in case of more than two commodities. बन तो सकता है तीन कमोडिटी, पर two continuum diagram, two dimensional diagram में हम इसको, आ, तीसरी कमोडिटी को इसमें डाल नहीं सकते। उसके लिए थ्री डायमेंशनल डायग्राम बनाना पड़ेगा, और यदि उससे भी ज़्यादा कमोडिटीज़ हो जाएं तो जो है इसको अलजेब्रा की हेल्प से सॉल्व करना पड़ेगा, इट विल बिकम कॉम्प्लेक्स। तो ये आपका पूरा का पूरा चैप्टर है, इसमें और बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिसको हम वन बाय वन डील करेंगे। तो यदि आप उनको भी समझना चाहते हैं तो stay tuned with me. All the very best for your exams. Thank you so much for watching.